सभी को नमस्कार। आज मैं आपको बताऊंगी कि आप कैसे अपने गूगल अकाउंट में जाकर आप Google Jamboard का इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे कि आपको दिख रहा है, आप मैंने अपनी लॉगिन आईडी आईडी को लॉगिन कर रखा है। उसके बाद आप जब अपनी आईडी से लॉगिन करोगे तो आपको कुछ ऐसा पेज दिखाई देगा और उसके बाद आपकी स्क्रीन पे राइट में नाइन डॉट्स आते हैं। मैं अपनी आईडी से लॉगिन कर लेती हूँ। जैसे ही मेरी आईडी से लॉगिन होगा तो उसके बाद आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा नाइन डॉट्स जो आ रहे हैं राइट साइड में। आप इन पे टच करोगे तो आपको कुछ और आइकन्स शो होंगे, जैसे Gmail, drive, classroom, slide, doc. इनको आप जैसे ही ड्रैग डाउन करोगे ड्रैग डाउन करोगे तो आपको इधर बहुत सारे और आइकन दिखाई देंगे, जिनमें से एक है आप जे अल्फ़ाबेट का एक आइकन देख रहे होंगे, जैम बोर्ड, जिस पे ऑलरेडी लिखा भी हुआ है। आप जैसे ही उस पर टच करोगे तो आपके जैम बोर्ड की स्क्रीन ओपन हो जाएगी। जैसे आपको ये दिखाई दे रहा है, आपको यहाँ पे तीन फोल्डर दिखाई दे रहे हैं जो कि ऑलरेडी मैंने क्रिएट कर रखे हैं। अगर यहाँ पे आपने पहले कभी जैम बोर्ड पे काम नहीं किया है तो ये जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे कुछ नहीं दिखाई देगा, बिल्कुल ब्लैंक दिखाई देगा। अब आप कैसे जैम बोर्ड क्रिएट कर सकते हो उसके लिए आप देखोगे आपके राइट हैंड साइड में डाउन में एक प्लस का साइन दिखाई दे रहा है। इस प्लस के साइन को जैसे ही आप टच करोगे तो ये एक नई विंडो ओपन कर देगा न्यू जैम बोर्ड क्रिएट करने के लिए। एक ऐसी स्क्रीन आपके में ओपन हो जाएगी जिसमें आप देख सकते हो लेफ्ट हैंड साइड में ऊपर लिखा है अनटाइटल जैम। अनटाइटल जैम यानी कि अभी तक इसका कोई भी नाम डिसाइड नहीं किया गया है। आप अपना वर्क करने के बाद इसको अपने अकॉर्डिंग कुछ भी नाम दे सकते हो। जैसे यहाँ पे आ गया है रीनेम जैम, यानी कि आप इसको कुछ भी क्रिएट कर सकते हो जो भी आपको नाम देना है। फिर आप साइड में देखोगे सेंटर में वन स्लैश वन आपको दिखाई दे रहा है, यानी कि ये जो है वो आपको फ्रेम बताते हैं कितनी फ्रेम पे आप काम कर चुके हो, यानी कि कितनी स्लाइड आपने बना दी है। वन बाय वन, यानी कि आप अभी नंबर वन स्लाइड पे ही काम कर रहे हो। जैसे जैसे आप स्लाइड को आगे बढ़ाते जाओगे वो यहाँ पे नंबर चेंज होता चला जाएगा। फिर आप साइड में देख सकते हो शेयर, उसके नीचे आपको एक प्लस का साइन ये दिखाई दे रहा होगा। ये जो है ये आप अपने जो बोर्ड है इसको जूम कर सकते हो, जैसे मैं आपको करके दिखा देती हूँ। हंड्रेड परसेंट करोगे तो ये आपका जो वाइट बोर्ड है ये इंक्रीज़ हो जाएगा। मैं फिट कर देती हूँ, यानी कि स्क्रीन में ही फिट हो जाएगा। देन बैकग्राउंड, आप बैकग्राउंड भी चेंज कर सकते हो।
यहाँ पे आप जो बैकग्राउंड लगाना चाहोगे आप अपने हिसाब से बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो। देन क्लियर फ्रेम, आपने कुछ भी अगर यहाँ पे काम किया है बट अगर वो कुछ उसमें मिस्टेक हो गई है और आप चाहते हो कि वो पूरी फ्रेम जो है क्लियर हो जाए तो आप क्लियर फ्रेम पे क्लिक करोगे तो वो पूरी का पूरा जो भी आपने वर्क किया है वो वहाँ से हट जाएगा। अब कैसे आप जैम वर्क का यूज़ करोगे, आप उसको क्रिएट करने के लिए आप लेफ्ट साइड में देखते हो कुछ आइकन दिखाई दे रहे हैं, ये सिक्स आइकन्स है, जिसमें फर्स्ट जो है वो पेन, सेकंड नंबर पे जो है वो इरेजर, सेकंड नंबर पे इरेजर, थर्ड पे जो है वो सिलेक्ट, यानी जो भी आपको सिलेक्ट करना है एक कर्सर टाइप का। देन नंबर फोर पे जो है वो नोट, आप यहाँ पे कुछ भी अगर आप लिखना चाहते हो, नोट बनाना चाहते हो तो इसमें आप टाइप करके उसको बना सकते हो। देन नंबर फाइव पे है ऐड इमेज, अगर आपको कोई इमेज ऐड करनी है तो आप इमेज ऐड कर सकते हो। लास्ट में है लेज़र, आप लेज़र के थ्रू अगर कोई पर्टिकुलर पॉइंट पे आप हाईलाइट करना चाहते हो तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे मैं फर्स्ट पेन का यूज़ करती हूँ, यहाँ पे आपको पेन के कई सारे पॉइंट ऑप्शन मिलेंगे, pen, then marker, then highlighter, आप ऐसे ही इनको चूज़ कर सकते हो। और नीचे डाउन में आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ कलर ऑप्शन भी हैं, इन कलर को चूज़ कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। फर्स्ट मैंने जैसे हाइलाइटर चूज़ करती हूँ और मुझे ब्लू कलर में यूज़ करना है तो मैं यहाँ पे कुछ भी लिख सकती हूँ। जैसे मुझे आज टॉपिक पढ़ाना है कलेक्टिव नाउन, तो मैं यहाँ पे ऊपर हेडिंग डाल सकती हूँ। आप अपने राइटिंग पेन जो आपके टैब में आपको जो मिलता है उसकी हेल्प से आप यहाँ पे लिख सकते हो। उसके बाद कुछ ऑप्शंस आपको कुछ और लिखना चाहते हो तो आप लिख सकते हो। अगर आपको लगता है कि नहीं ये यहाँ पे कुछ मिस्टेक हो गई है तो आप सेकंड नंबर पे इरेजर है, जैसे ही आप इरेजर चूज़ करते हो तो एक ये वाइट सर्कल आपको दिखाई दे रहा है, जिस जहाँ जहाँ आप इसको टच करते चले जाओगे ये उस एरिया को रब करता चला जाएगा। जब भी आपकी कोई मिस्टेक हो जाएगी तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। देन थर्ड है कर्सर, जिसमें आप ब्लैक पे एक्चुअली ये ज़्यादा अच्छे से दिखाई देगा, वाइट बोर्ड पे ये दिखाई नहीं दे रहा है। देन यहाँ पे नोट जो आपका है, आप कुछ भी अगर आप लिखना चाहते हो तो आप यहाँ पे लिख सकते हो। जैसे सपोज़ मुझे यहाँ पे लिखना है अ लायन, तो यहाँ पे लिख के सेव कर दो।
वो आप बैकग्राउंड में देख रहे हो, आप यहाँ पे जो है एक स्क्वायर बॉक्स बन गया जिसमें आपने जो भी टेक्स्ट लिखा था वो शो हो जाएगा। आप इस टेक्स्ट को जहाँ पे भी आप फिक्स करना चाहते हो आप वहाँ पे फिक्स कर सकते हो। आप देख रहे हो यहाँ पे जो एक कर्व लाइन है उसके हेल्प से आप इसको रोटेट कर सकते हो जहाँ पे भी आपको रोटेट करना है। देन आप साइड में एक देखो कि राइट हैंड साइड में तीन डॉट आपको दिखाई दे रहे हैं, थ्री डॉट। जैसे ही आप इन पर टच करोगे तो आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, एडिट, डुप्लीकेट, डिलीट। एडिट, अगर आप कोई भी टेक्स्ट जो आपने लिखा है आप उसमें कुछ एडिट करना चाहते हो तो आप एडिट कर सकते हो। डुप्लीकेट, सेम आपको जैसे डुप्लीकेट पे क्लिक करोगे आप सेम साइज़ का एक बॉक्स ओपन हो जाएगा जिसमें सेम टेक्स्ट लिखा भी होगा। देन अगर आपको लगता है कि नहीं ये मेरे काम का नहीं है, आप डिलीट करना चाहते हो तो आप डिलीट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो वो डिलीट हो जाएगा। देन है नेक्स्ट फिफ्थ नंबर पे ऐड इमेज। आप इसमें इमेज जो है वो ऐड कर सकते हो। यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। अपलोड इमेज, जो भी आपको आपकी डिवाइस के अंदर कोई इमेज है तो आप वहाँ से फाइल सेलेक्ट करके उसे सिलेक्ट कर सकते हो। गूगल सर गूगल इमेज, आप गूगल इमेज से सर्च करके भी इमेज डाल सकते हो। गूगल ड्राइव या फ़ोटो, अगर आपकी ड्राइव में ऑलरेडी सेव है आप वहाँ से डाल सकते हो। फ़ोटो अगर वो सेव है तो, जैसे मैं गूगल में सर्च करती हूँ कोई भी एक इमेज, रेन व्यू, तो अब यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे कई सारी इमेजेस ऑप्शन में आ गई हैं। आपको जो भी इमेज आपको लगता है आपको रेलेवेंट लगती है आप उसका चूज़ करें। जैसे ही आप उस इमेज को चूज़ करेंगे, जैसे मुझे ये इमेज चाहिए, जैसे ही आपने इसको चूज़ किया सेलेक्ट का ऑप्शन जो है वो ब्लू कलर का एक्टिव हो जाएगा। आप उसे क्लिक करोगे तो ये जो इमेज है वो आपके इस पर शो हो जाएगी। आप इसको स्मॉल करना स्मॉल कीजिए, बड़ा करना बड़ा कीजिए, सेम वही रोटेट कर सकते हो आप, इसको डुप्लीकेट कर सकते हो या डिलीट कर सकते हो, ठीक है। देन है लेज़र। लेज़र का यूज़ जो है आप किसी भी पर्टिकुलर प्लेस पे, जैसे आपको कहीं पे फिक्स आपको बच्चों का अट्रैक्ट करना है कि लाइक मुझे यहाँ पे फोकस करना है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे मुझे बच्चों को बताना है कलेक्टिव की स्पेलिंग, तो मैं इसका यूज़ करके इसमें बता सकती हूँ, ओके। तो आप ऐसे ही इन आइकन का यूज़ करके बना सकते हो। सपोज़ मेरी ये स्लाइड कंप्लीट हो गई है और मुझे कोई दूसरी स्लाइड पे काम करना है, आप यहाँ पे क्रिएट फ्रेम करोगे तो आपकी नेक्स्ट एक और स्लाइड ओपन हो जाएगी। आप यहाँ पे कुछ भी इमेज ऐड करना चाहते हो तो आप इमेज ऐड कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे बच्चों को स्टोरी करवाना चाहती हूँ, स्टोरी रीडिंग के लिए करवाना चाहती हूँ, तो मैं यहाँ पे डाल दूँगी एक जैसे मैंने यहाँ डाला, यहाँ पे कई सारी जो है वो स्टोरीज़ की ओपन होगी। आप इसमें कोई सी भी इमेज अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हो। जैसे सपोज़ मेरे को ये वाली करनी है, ये सिलेक्ट की, यहाँ पे स्टोरी की जो भी इमेज मैंने सेलेक्ट की थी वो आपको यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगी। इस इमेज को मैं इंक्रीज़ करना चाहती हूँ ताकि बच्चे अच्छे से देख सके, तो आप इसको कर सकते हो, इसको बड़ा उतना ही। ये यहाँ पे फिक्स कर दी। अब लेज़र के थ्रू मुझे चाहिए कि मैं इन बच्चों को रीड करवाऊँ, तो मैं लेज़र की हेल्प से यहाँ पे पॉइंट करती रहूँगी। तो जहाँ जहाँ मैं हाईलाइट करती रहूँगी वहाँ वहाँ बच्चे उसको रीड करते रहेंगे, या जहाँ मैं रीड करना चाह रही हूँ वहाँ मैं इसकी हेल्प से बच्चों का जो है वो ध्यान दिला सकती हूँ कि ओके मैं यहाँ पे रीड कर रही हूँ। अब जैसे ही आपने इसको किया, उसके बाद जैसे आप जे जो जो आइकन है आप इस पर टच करोगे तो आप Jamboard के होम पे चले जाओगे। यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो आपने अभी यूज़ किया है वो यहाँ पे आपको अभी शो हो जाएगा। सॉरी, ये दूसरी स्लाइड आ गई। ये मेरी आईडी में जो अभी मैं जिस पे भी वर्क कर रही थी बिना सेव के यहाँ पे ऑटोमेटिकली सेव हो जाता है। इसके अलावा जो भी आप करोगे वो यहाँ पे आपको शो होता चला जाएगा। जैसे यहाँ पे मैंने एक खोला second English chapter I want, ये स्लाइड मैंने ऑलरेडी प्रिपेयर की थी जिसमें मैंने कुछ इमेज और कुछ कीवर्ड्स ऐड किए थे। यहाँ पे आप देख सकते हो वन स्लैश सेवन, जो ये वन स्लैश सेवन है यानी ऊपर की तरफ सेंटर में, इसका मतलब है कि यहाँ पे मैंने सेवन फ्रेम्स ऐड की थी। जैसे ही आप नेक्स्ट फ्रेम पे क्लिक करते चले जाओगे वो फ्रेम जो है वो चेंज होती चली जाएगी, आपको पता चल जाएगा आप कौन सी फ्रेम पे अभी वर्क कर रहे हो। जैसे आप उन पे टच करोगे, अगर आपको कोई बीच में से फ्रेम जो है आपको वो नहीं चाहिए, जैसे मुझे ये ब्लैंक है, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, आप यहीं से इसको डिलीट कर सकते हो। ये सारा का सारा यहाँ पे सेव हो जाएगा। अगर आप चाहते हो कि ये फोल्डर आप अपनी क्लास में शेयर करना चाहते हो तो माई ड्राइव में जाओगे, माई ड्राइव में जाओगे तो आपको वहाँ पे भी ये सेव मिलेगा, आप वहाँ से डायरेक्ट अपनी क्लास में शेयर कर सकते हो। आप देख सकते हो ये इसमें ऑटोमेटिकली यहाँ पे भी सेव हो गया, यहाँ से आप शेयर कर सकते हो अपनी क्लास में शेयर करना आप क्लास में शेयर करो, अगर आप दूसरे टीचर को देना चाहते हो तो वहाँ पे भी आप शेयर कर सकते हो। Okay, thank you.